अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, आज हम देखेंगे मुहावरे किसे कहते हैं। प्यारे बच्चों, हम अपनी बात को दो तरह से कह सकते हैं। एक तरीका है साधारण और दूसरा तरीका है विशेष। देखिए, यहाँ राजू को बहुत गुस्सा आ रहा है। यहाँ हम साधारण तरीके से कह सकते हैं कि राजू बहुत गुस्सा हो रहा है। अब इसी बात को हम विशेष तरीके से कहेंगे कि राजू गुस्से से लाल पीला हो रहा है। इसी तरह ये चित्र देखिए, इसे हम साधारण तरीके से कहेंगे सिपाही को देखकर चोर भाग गए, और विशेष तरीके से कहेंगे सिपाही को देखते ही चोर नौ दो ग्यारह हो गए। बच्चों, यहाँ लाल पीला होना और नौ दो ग्यारह होना विशेष प्रकार के कथन हैं। मुहावरे साधारण बात को विशेष बना देते हैं। इनसे भाषा मज़ेदार लगती है। ये वाक्य के अंग होते हैं, यानी कि भाषा में विशेष अर्थ प्रकट करने वाला कथन मुहावरा कहलाता है। इसी तरह हम जोकर इस पाठ के माध्यम से कुछ मुहावरे और उनके अर्थ जानेंगे।